नमस्कार, MY POLITICS में आपका स्वागत है। Welcome back again. आज अपन जानकारी प्राप्त करेंगे Machiavelli के बारे में। जिस प्रकार अपने अपन ने अरिस्टोटले को पढ़ा है, प्लेटो को पढ़ा है, इन सबको पढ़ा है, उसी प्रकार आज अपन Machiavelli के बारे में वीडियो बनाने वाले हैं। यदि आपने इन वीडियो को नहीं देखा है तो आप अवश्य देख लीजिए। ये देखो अरिस्टोटले का मैंने सिर्फ 12 मिनट में वीडियो बनाया। 12 मिनट में बहुत सारी जानकारियाँ अरिस्टोटले की आपको प्रोवाइड करवाई गई है। अरिस्टोटले मीन्स अरस्तु के बारे में आपको बताया गया है। इसके बाद हमने प्लेटो के बारे में भी बहुत अच्छा खासा बताया है 7 मिनट में ओनली। आज अपन Machiavelli के बारे में बहुत ही कम मिनट्स में आपके बीच में बहुत सारी जानकारी प्रोवाइड करवाएंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। अपन बढ़ते हैं वीडियो के अगले पड़ाव में। देखिए यहाँ पर आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ। बहुत सारे लोग थिंकर्स को पढ़ लेते हैं, सुन लेते हैं, उनके बावजूद उन्हें थिंकर के बारे में कुछ याद नहीं रहता है। जैसे कि उन आपसे पूछा जाएगा कि भाई Machiavelli के बारे में बताओ, ये वीडियो देखने के बाद कोई पूछेगा कि आपने Machiavelli को पढ़ा है, तो आप कहेंगे कि हाँ हमने तो MY POLITICS से Machiavelli को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है। तो वो आपसे सामने सवाल पूछेगा कि Machiavelli के बारे में कुछ बताओ, तो आप, आप कहोगे कि उसका जन्म हुआ था, वो हुआ था, तो उससे कोई मतलब नहीं है। वो कहेगा कि उसकी कोई कॉन्सेप्ट बताओ, तो आपके दिमाग में वो नहीं आएगा कि भाई वास्तव में Machiavelli ने क्या किया था या क्या कहा था। तो इसीलिए मैंने क्या किया कि एक कॉन्सेप्ट आपके बीच में रखने की कोशिश की है। जैसे मैं ये देखिए यहाँ पर एक स्लाइड आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए कॉन्सेप्ट, की कॉन्सेप्ट, ये आपको अच्छे तरीके से एनालिसिस करने होंगे और अच्छे तरीके से याद रखने होंगे। यदि कोई पूछे Machiavelli के बारे में तो आप बताओगे कि भाई Machiavelli ने क्या किया, तो वो सामने से जैसे प्रश्न पूछे तो आप कहोगे कि Machiavelli ने धर्म को राजनीति से अलग किया। देखो अपन पूर्ण रूप से इस वीडियो में ये जानकारी प्राप्त करेंगे कि क्या क्या किया, वो इसके लिए मैंने पहले कॉन्सेप्ट दिए, फिर पूर्ण रूप से अपन विस्तारित पढ़ेंगे। तो धर्म को राजनीति से अलग किया, फिर आधुनिक राज्य का विचार दिया, ये भी बहुत अच्छा बिंदु है। फिर मानव स्वभाव का नकारात्मक दृष्टिकोण दिया। देखो मानव के बारे में बहुत ही नेगेटिव Machiavelli ने कहा था, इसके पीछे भी वास्तविक में उन्होंने यथार्थ कहा था, लेकिन यथार्थ अपन को खराब लगेगा ना। तो Machiavelli ने मानव के बारे में कहा कि मानव दुष्ट होता है, स्वार्थी होता है, लालची होता है, ऐसा कहा। और फिर उन्होंने एक बात वो भी कह दी कि व्यक्ति अपने पिता की मृत्यु को भूल सकता है लेकिन संपत्ति के विनाश को आजीवन नहीं भूलता है, यह भी बात कर ली। तो मतलब कि मानव के पूर्ण रूप से नेगेटिव जो दृष्टिकोण है उनको आगे रखने की कोशिश की। फिर शासन कला की बात की, राजनीति में यथार्थवाद की बात की, और उनका जो उद्देश्य था कि मतलब कोई पूछे कि Machiavelli का उद्देश्य क्या था, तो इटली को शक्तिशाली बनाने का उद्देश्य था उनका। तो ये मैंने की कॉन्सेप्ट बता दिए। अब अपन चलेंगे उस उनके बारे में पूर्ण बायोग्राफी देखने के लिए। इसके बाद अपन Machiavelli के जीवन परिचय को देख लेते हैं। इनका पूरा नाम Niccolò Machiavelli था। इस, इनका जन्म देखिए 5 मई चौदह सौ उनसत्तर को हुआ था। देखो इनकी मृत्यु भी अपन लिख देते हैं यहाँ, उनकी मृत्यु 1527 ईस्वी में हुई थी और फ्लोरेंस में, और धनी परिवार में, संपन्न परिवार में जन्मे थे। इनके पिता भी वकील थे और पैसों की कोई कमी नहीं थी, बहुत अच्छे खासे खानदान से थे, परिवार से थे। फिर इनके बारे में अपन और थोड़ा सा जान लेते हैं कि उनकी अध्ययन पद्धति क्या थी। उनकी अध्ययन पद्धति में अपन कहेंगे अनुभववाद और इतिहासवाद का समन्वय था। देखो, जो उन्होंने Machiavelli ने जो विचारधारा दी वो पूर्ण रूप से कह सकते हैं यथार्थवाद थी। जो उन्होंने देखा वही लिख दिया। मतलब कि जैसे आज आज अपन छोटे बच्चे होते जो दिखते हैं वो कह देते हैं, ऐसे कैसा Machiavelli ने भी कोशिश की लिखने की। तो उनको एक डेन डनिंग नाम से व्यक्ति थे, उन्होंने Machiavelli को अपने युग का शिशु भी कहा था। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे तो वो ये प्रश्न का सामना कर चुके होंगे कि Machiavelli को अपने युग का शिशु किसने कहा था और क्यों कहा था, ये भी आपने बहुत बार देखा, उसको भी अपन पढ़ेंगे क्यों कहा था। और एक सेबाइन नाम से भी एक विचारक थे, उन्होंने उन्होंने कहा था कि Machiavelli यदि कुछ वर्षों के बाद पैदा होता तो उसके विचार अलग होते, क्योंकि मतलब कि जो उस समय की पृष्ठभूमि के बारे में अपन बात करें कि Machiavelli का जब जन्म हुआ था उस समय मतलब पृष्ठभूमि अपन देखेंगे तो वहाँ पर क्या हुआ, राजनीतिक परिवर्तन हो रहे थे। उस समय यूरोप में बहुत तेज़ी से राजनीतिक परिवर्तन हो रहे थे और जो सामंतवाद था वो पूर्ण रूप से निरंकुशवाद, निरंकुश सत्ता की ओर बढ़ रहा था, बहुत निरंकुशता आ रही थी। और फिर वाणिज्य का, वाणिज्यवाद का वर्ग, वो वर्ग था उसका भी उद्भव हो रहा था और बहुत सारे मतलब आधुनिकीकरण के जैसे समुद्री यात्राओं का विकास हुआ था उस समय और छापे खाने वगैरह ऐसी मशीनों का भी विकास हुआ था। तो कह सकते हैं फिर इसलिए कह सकते हैं कि Machiavelli की जो विचारधारा थी उसमें आधुनिकता का प्रभाव देखा जाता है और पूर्ण रूप से उन्होंने आधुनिक होकर विचारधारा रखी। फिर यहाँ पर अपन ने ये देख लिया अनुभववाद, बिल्कुल अनुभव, ये फिर डेनिंग है और सेबाइन, इनके बारे में मैंने बता लिया। और फिर देखो यहाँ पर Machiavelli अपने युग का शिशु है, डेनिंग ने लिखा था, क्योंकि जो युगीन उस समय की परिस्थितियाँ थी उसका उस पर बहुत प्रभाव था Machiavelli पर, और उसी के प्रभाव में उन्होंने बहुत सारी जो थ्योरियाँ दी, जो किताब लिखी, उन्हीं के प्रभाव में लिखी। सेबाइन ने युग परिवर्तन का शिशु भी कहा इनको, और इसी प्रकार मतलब बहुत सारे विचारधारकों ने इनके बारे में कहा। फिर Machiavelli के मानव संबंध, देखो मानव संबंध के बारे में बहुत, मानव स्वभाव के बारे में बहुत उनके नेगेटिव विचार थे। उन्होंने कहा कि मानव बहुत ही, जैसे यहाँ पर देखिए, कृतज्ञ, चलायमान, मिथ्यावादी, डरपोक, स्वार्थ लिप्सु, ये पूर्ण रूप से कहा कि मानव ऐसा होता है। प्रिंस, प्रिंस जो उनकी बुक है उसमें उन्होंने लिखा कि मानव बहुत मतलब कह सकते हैं स्वार्थी हैं, वो हैं, और संपत्ति अर्जन के लिए कुछ भी कर सकता है, अपने पिता की मृत्यु को भूल सकता है, और मतलब नेगेटिव पूर्ण रूप से। और सार्वभौमिक अहमवाद, यूनिवर्सल इगो, इगोइज्म क्या की विचारधारा की प्रतिभा का भी प्रतिपादन उन्होंने किया। यहाँ पर अपन देखेंगे मानव स्वभाव के बारे में एक एक बिंदु अपन देखिए। सर्वप्रथम बिंदु आप देखेंगे, मनुष्य जन्म से बुरा होता है, ये पहला बिंदु, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बिल्कुल Machiavelli कह रहे हैं, ठीक है। अभी होते तो ऐसी तैसी हो जाती Machiavelli की, लेकिन उन्होंने सच सच कहा तो सच तो स्वीकार करना पड़ेगा। फिर प्रकृति से घोर स्वार्थी, विजयाकांक्षी, आलसी, जिम्मेदारियों से कतराने वाला, कायर और दुष्ट होता है, मतलब मनुष्य के बारे में ये कह रहे हैं। मानव दुर्बलता, मूर्खता, दुष्टता का सम्मिश्रण है। देखो वास्तविक रूप से देखें तो Machiavelli बेचारे सही कह रहे थे बिल्कुल। मतलब अपन आजकल के लोग हैं जो मनुष्य में पंप भरे कि ये ऐसा है ऐसा है, लेकिन बहुत सारे मनुष्य हैं जो बिल्कुल ये Machiavelli की बात पर सटीक बैठ रहे हैं और बहुत सारे जो अच्छा काम भी कर रहे हैं। फिर स्वार्थ भावना और अहंकार, अहंकार उसके क्रिया का, सारे क्रियाकलापों का मूल है।
फिर सद्गुण परोपकार जैसी बातों से अपरिचित है, ध्यान रखना परिचित नहीं, अपरिचित है, पशु के समान है, स्वार्थी है, अभिमानी है, धोखेबाज है। और मतलब उन्होंने फिर देखिए यहाँ पर मनुष्य मनुष्य पिता की मृत्यु का का दुख आसानी से भूल जाता है और पितृधन की हानि को नहीं भूलते हैं। ये मनुष्य के बारे में उन्होंने बिल्कुल पूर्ण रूप से नेगेटिव पॉइंट्स के। उसके बाद धर्म और नैतिकता का जो संबंध था उसके बारे में उन्होंने उन्होंने मैंने की कॉन्सेप्ट में आपको बताया। उन्होंने कहा था कि राजनीति को धर्म और नैतिकता से पृथक करना चाहिए, मतलब पूर्ण रूप से धर्म और राजनीति अलग अलग होनी चाहिए। धर्म का कार्य धर्म देखेंगे, राजनीति का कार्य राज, राजनेता देखेंगे। तो आज लेकिन आज की जो परिस्थिति है उसमें पता है कि धर्म बहुत ज़्यादा राजनीति पर हावी हो गया है और राजनीति भी धर्म पर बहुत ज़्यादा हावी हो गई और लोगों को धर्म के नाम पर मूर्ख बना के उनसे वोट लिए जा जाते हैं। आज की जो परिस्थिति, आज अपन ऐसा नहीं कि इंडिया में ऐसा नहीं, पूरी दुनिया में ऐसा ही काम चल रहा है। मतलब कि लोगों को धार्मिक अंधता में घट घसीटो और उनसे वोट लो, ऐसा आज की स्थिति में ऐसा चल रहा है। लेकिन Machiavelli ने इसका विरोध किया था और अलग करने की विचार विचारधारा दी थी। फिर यहाँ से देखेंगे तो जो Machiavelli ने सरकार के रूप बताए, देखो आपने एक अगला वीडियो, पिछला आपने एक वीडियो बनाया था अरस्तु के बारे में, यदि अरस्तु के बारे में देखा होगा तो उन्होंने भी बताया था मोनार्की वगैरह ऐसा बताया था। तो उस Machiavelli ने भी ऐसी की ऐसी श्रेणियों में विभाजित किया था सरकार के रूप को। जैसे इन्होंने पहले कहा कि यदि सरकार का सामान्य रूप है, सामान्य रूप में राजतंत्र मतलब मोनार्की है, तो यदि इसका विकृत रूप होगा तो इसमें निरंकुश तंत्र आ जाएगा, अत्य आ जाएगी, तो ये इसका निरंकुश मतलब विकृत रूप बताया। फिर कुलीन तंत्र है, दूसरा शासन कुलीन, कुलीन तंत्र है, कुलीन तंत्र का यदि विकृत रूप कहेंगे तो वर्ग तंत्र आ जाएगा, ओलिगार्की आ जाएगा। फिर यदि अपन गणतंत्र है जो सर्वश्रेष्ठ रूप है, अच्छा रूप है, और यदि यह इसका विकृत रूप देखेंगे तो भीड़ तंत्र आ जाएगा। भीड़ तंत्र मतलब डेमोक्रेसी जो आज अपने देशों में। तो देखो इन्होंने भी डेमोक्रेसी का विरोध किया Machiavelli ने, और अरस्तु ने भी विरोध किया था डेमोक्रेसी का, क्योंकि यहाँ लोगों को मतलब मूर्ख बना के भी वोट ले लिए जाते हैं। और भीड़ तंत्र मतलब भीड़ जितने लोग, लोग समर्थन में उन्हीं को वोट मिलता है ऐसा। और रिपब्लिक का उन्होंने, गणतंत्र का उन्होंने समर्थन किया था।
फिर अपन आगे देखेंगे तो।
देखिए अब बात करेंगे Machiavelli की रचनाओं के बारे में। ये वीडियो का सबसे बेस्ट पार्ट्स होगा क्योंकि इसमें मुख्य जो रचनाएं हैं उनके बारे में दिया गया है। जो यूपीएससी एस्पिरेंट है, यूजीसी एस्पिरेंट है, उनको तो अच्छी तरीके से याद रखना है, और जो पढ़ नहीं रहे उनको एक बार देखना है कि उन्होंने कौन-कौन सी बुक्स लिखी थी। देखो द आर्ट्स ऑफ वार ये पहली पुस्तक है। उसके बाद हिस्ट्री ऑफ फ्लोरेंस के बारे में उन्होंने हिस्ट्री मतलब पूर्ण रूप से फ्लोरेंस की हिस्ट्री लिखी थी। फिर डिस्कोर्सेज ऑन लिवी के लिवी लिखी थी, ये पुस्तक लिखी थी। फिर ThePrince सबसे जो इन्हीं इसी पुस्तक के कारण ये प्रसिद्धि हासिल हुई थी, इन्होंने ये भी पुस्तक लिखी थी। अब एक एक पुस्तक को अपन अलग अलग तरीके से देखेंगे कि किस पुस्तक में क्या क्या दिया गया है। देखो आर्ट ऑफ वार में ये युद्ध की कला पर लिखी गई है, मतलब युद्ध के बारे में पूर्ण रूप से लिखी गई है कि किस प्रकार युद्ध करना है और सैनिक जो है उसके लिए कौन कौन सी सेनाओं का निर्माण, जैसे नागरिक सेना का निर्माण करना है या भाड़े की सेना है, तो उसमें उन्होंने नागरिक सेना का समर्थन किया था। फिर अगले अपन देखेंगे तो द हिस्ट्री ऑफ फ्लोरेंस, इसमें इटली के अतीत व वर्तमान का इतिहास है। पूर्ण रूप से इटली का जो फ्लोरेंस है उसके बारे में अतीत और वर्तमान का इतिहास का वर्णन किया गया है उसमें।
ये एक पुस्तक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ThePrince. ये ThePrince बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। Machiavelli के राजनीतिक विचारों के संदर्भ में ThePrince और लिवी पुस्तक महत्वपूर्ण है। इसमें प्रिंस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसमें प्रिंस में कुल 26 अध्याय हैं, तीन भाग है, राजतंत्र के बारे में वर्णन। इतना तो अपन को याद नहीं रखना है, लेकिन इतना रखना है कि प्रिंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें क्या है। देखो प्रमुख पात्र, इसमें प्रमुख पात्र मतलब कि जो Machiavelli अपना एक आदर्श शासक मानता था कि Machiavelli के मतलब जो उन्होंने कल्पना की थी उसमें उसका आदर्श शासक कौन होगा, तो उसमें सीजर बोर्जियो, सीजर बोर्जियो के नाम से ये शासक होगा जो उनका आदर्श शासक होगा, जो प्रमुख पात्र उन्होंने बताया। फिर सशक्त व निरंकुश राजतंत्र का समर्थन किया उन्होंने Machiavelli ThePrince के में। फिर इटली की पतनशील व्यवस्था का विवरण दिया है और व्यवस्था की स्थापना के लिए निरंकुश राजतंत्र का समर्थन किया है। राजतंत्र का बिल्कुल उन्होंने समर्थन किया क्योंकि ये प्रिंस के लिए लिखी थी और प्रिंस को फिर भेंट भी की थी इन्होंने, तो इनके बारे में पूर्ण रूप से इन्होंने लिखा था। फिर आदर्श राजा के बारे में और ये इनके बारे में इस पुस्तक में ये वर्णन किया गया। देखो ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, किसी को चाहिए तो इसके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, टेलीग्राम लिंक मिलेगा उसमें मिल जाएगी आपको। डिस्कोर्सेस ऑन लिवी, इसमें लिखा है गणतंत्र सरकार, सरकार का जो पक्ष लेते हैं इसके बारे में लिखा है, गणतंत्र सरकार के बारे में, इसमें नागरिकों का अधिकार है, जनता की भागीदारी है, लोकतंत्र और स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। तो इन्होंने डिस्कस ऑन लिवी में ये भी लिखा था। फिर ये आप पढ़ सकते हो। इसके बारे में अपन बात करेंगे तो Machiavelli से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे, मतलब ये तथ्य जो कौन कौन से तथ्य अपन देखेंगे। हीगल, हीगल ने देखो इनके बारे में कहा कि Machiavelli महान एवं वास्तविक प्रतिभाशाली व्यक्ति था जिसका उद्देश्य राष्ट्र राज्य की स्थापना था, जो एक सर्वोच्च व महान उद्देश्य था। Machiavelli मैन ऑफ जीनियस था, ये हीगल ने कहा, जो हेगल अपन हीगल कह सकते हैं। फिर गवर्नर के अनुसार, गवर्नर ने कहा है स्टेट शब्द जो कि स्टेटो से बना है उसका प्रथम प्रयोग Machiavelli ने कहा। अपन ने आगे पढ़ा था कि राज्य का सर्वप्रथम प्रयोग Machiavelli ने कहा था, तो ये इनके बाद। फिर विलियम शेक्सपियर ने तो देखो इनको हत्यारा कहा, Machiavelli हत्यारा है, हत्यारा Machiavelli से संबंधित किया। फिर धर्म और नैतिकता संबंधित विचारों के कारण लियो स्ट्रास ने Machiavelli को बुराई का शिक्षक कहा है। फिर इन्होंने Machiavelli को जनता का मित्र कहा है। ऐसे ऐसे बहुत सारे लोगों ने अलग अलग तरीके से Machiavelli। फिर Machiavelli का यदि मूल्यांकन करेंगे अपन, Machiavelli के बारे में अपन पूर्ण रूप से कहें तो इन्होंने धर्म को राजनीति से अलग करने की कोशिश की है, आधुनिक राज्य का विचार दिया है, फिर गणतंत्र का भी समर्थन किया है और राजनीति में यथार्थवाद का समर्थन किया है, मानव स्वभाव का जो नकारात्मक दृष्टिकोण उसको उजागर किया है। ऐसे ऐसे बहुत सारे की कॉन्सेप्ट्स हैं जो मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। Machiavelli के बारे में मैंने छोटी सी जानकारी और छोटे से वीडियो में आपके बीच में रखने की कोशिश की।